नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप सभी का Balaji Online Classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। प्यारे दोस्तों, आज बात करेंगे भारत जीके से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो ऐसे फैक्ट है जो हर एग्जाम के अंदर कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। आज के इस तथ्य में बात करने वाले हैं वेदों से संबंधित इम्पोर्टेंट फैक्ट और उनके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो हम जानते भी नहीं हैं। तो चलिए साथियों, आज का सेशन शुरू करते हैं। आज के सेशन को आप आराम से देखें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने इतने सारे वेदों के बारे में जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं, इन आप इनसे पहले कितने जानते थे और ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे, इसके बारे में भी अपना सुझाव ज़रूर दें। चलिए साथियों, शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि भारत का सर्वप्राचीन धर्म ग्रंथ क्या है? तो आपको इसका सही आंसर बताना है, वो है वेद। वेद भारत का सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ है। क्या है? तो सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ की बात करें साथियों, तो भारत का सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ था वो था वेद। अब वेद की बात करते हैं तो सबसे पहले वेद, तो वेद का संकलन किसने किया? दूसरा क्वेश्चन हमारे मन में आ गया कि वेदों का संकलन किसके द्वारा किया गया? तो साथियों, इसका संकलन किया था महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास जी द्वारा। फिर आता है कि इस वेद का अर्थ क्या होता है? तो वेद का अर्थ होता है ज्ञान, यानी कि वेद क्या है? तो वेद ज्ञान के भंडार है। वेदों का संकलन किसने किया था? तो वो क्या था? महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास जी द्वारा किया गया था और सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है उसे भी, उसका नाम क्या है? वेद है। इसके बाद देखिए बात करते हैं कि कुल कितने वेद है, तो वेद कितने प्रकार के होते हैं? तो साथियों वेद चार प्रकार के हैं। फिर अगला क्वेश्चन है कि सबसे प्राचीन वेद तो ऋग्वेद। अब ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो ऋग्वेद में है दस मंडल। ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया कि ऋग्वेद में कितने मंडल है, तो ऋग्वेद में है दस मंडल, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। फिर आता है कि पुरुष सूक्त का उल्लेख ऋग्वेद के कितने मंडल में किया गया है? एक शब्द है साथियों पुरुष सूक्त। पुरुष सूक्त का उल्लेख किस वेद में, ऋग्वेद के किस मंडल में किया गया है? तो पुरुष सूक्त का उल्लेख है ऋग्वेद के दसवें मंडल में किया गया है। कौन, कौन से मंडल में? दसवें मंडल में। इसके बाद देखिए आगे बात करते हैं अपन कि ऋग्वेद की रचना किसने की थी? सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। इस ऋग्वेद की रचना किसने की थी? तो ऋग्वेद की रचना की थी विश्वामित्र ने। किसने की थी? विश्वामित्र ने। ठीक है, चलिए अगला अपने साथ आप, आपके सामने क्वेश्चन आता है आठवां कि ऋग्वेद में अंधे शब्द का संबंध किससे है? अधन्य। ऋग्वेद में अधन्य शब्द का संबंध किससे है? तो अधन्य शब्द का संबंध है ऋग्वेद में वो गाय से लिया गया है। इनकी अधन्य शब्द का अर्थ क्या है? तो ऋग्वेद में जो अधन्य शब्द लिखा है, इस अधन्य शब्द का संबंध गाय से था या गाय से है।
फिर आता है कि ऋग्वेद में कितने सूक्त है, क्या कितने, तो ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या की बात करें तो ऋग्वेद के अंदर एक हज़ार अट्ठाईस सूक्तियाँ या सूक्त है। इसके बाद देखिए आगे बात करते हैं आज के दसवें फैक्ट की। ऋग्वेद में साथियों एक शब्द आया है अवेस्ता। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? अवेस्ता साथियों, अवेस्ता का संबंध है वो ईरान देश से है। इनकी जो अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित शब्द लिखा गया है तो यह ईरान से संबंधित है। फिर आता है कि गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? हम रोज बोलते हैं गायत्री मंत्र, इस गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? तो गायत्री मंत्र की रचना की थी विश्वामित्र ने। किसने की थी? जिन्होंने ऋग्वेद की रचना की थी उन्होंने इसकी रचना की। फिर आता है कि मनु स्मृति किससे संबंधित है? यानी कि मनु स्मृति जो ग्रंथ है वो किससे संबंधित है? तो वो ग्रंथ संबंधित है अपने समाज व्यवस्था से। किससे संबंधित है? समाज व्यवस्था से संबंधित है। आगे देखिए कुछ और फैक्ट बात, बात करें तो सबसे तेरहवां फैक्ट है कि प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाद सूक्त किसमें पाया जाता है? प्राचीनतम जो विवाह संस्कार के वर्णन है, क्या विवाह का जो संस्कारों का जो वर्णन है वो कौन से वेद में है? तो विवाह के संस्कारों का वर्णन ऋग्वेद में मिलता है। फिर आता है वापस रिपीट क्वेश्चन हो गया कि ऋग्वेद में अधन्य शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया? तो ऋग्वेद में अधन्य शब्द का प्रयोग गाय के लिए किया गया था। फिर अगला पंद्रहवां फैक्ट है कि कौन जल या समुद्र का देवता था? उस समय जब ऋग्वेद वेदों की रचना हो रही थी उस समय जल या समुद्र का देवता किसे मानते थे? तो जल या समुद्र का देवता मानते थे वरुण को। किसको मानते थे? वरुण को। सोलहवां फैक्ट है कि धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या थी? यानी कि जो हमारे प्राचीन धर्मशास्त्र है उसमें भू राजस्व की दर कितनी थी? तो दर थी साथियों एक बटा चार। कितनी थी? एक बटा चार। सत्रहवां फैक्ट है कि प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे। निष्क से कौन जाते जाने जाते थे? तो ये जाने निक्स, इनके इसे ये निक्स लिखा है, इस शब्द का अर्थ है इसे क्या जाना जाता था? तो इसे जाने जाते सोने के आभूषणों को। तो प्राचीन काल में या प्राचीन भारत में सोने के आभूषणों को निक्स कहते थे। फिर अपने पास में अगला आता है कि ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा गया। ध्यान रखना साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है अठारहवां फैक्ट कि ऋग्वेद के कौन से छह मंडल है जिनको वंश मंडल या गोत्र मंडल कहते हैं। तो छह वंश मंडल है दो से लेकर के सात मंडल तक। दो से लेकर के जो सात मंडल है दस मंडलों में से, उनमें से जो दो से लेकर के सात मंडल है, इन दो से सात ये छह मंडल हो गए कुल, इन्हें वंश मंडल या गोत्र मंडल कहते हैं।
इसके बाद देखिए बात करते हैं अपन कि गायत्री मंत्र किसकी स्तुति में रचित है, इनकी गायत्री मंत्र के अंदर किसकी स्तुति की जाती है, गायत्री मंत्र किससे संबंधित है, तो गायत्री मंत्र में सूर्य की स्तुति की जाती है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिर आता है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख कहाँ मिलता है, तो गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है वो मिलता है ऋग्वेद के अंदर। इसके बाद में आता है कि किस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि वो कौन सा वेद है चार वेदों में से जिसकी रचना गद्य और पद्य दोनों भाग में की गई है, गद्यांश के रूप में और पद्यांश कविता के रूप में, श्लोक के रूप में की गई है। तो ये हमारा वेद है वो कौन सा है, यजुर्वेद। कौन सा वेद है, यजुर्वेद है, जिसकी रचना गद्य और पद्य दोनों भाग में की गई। फिर आता है यज्ञों के विधि विधान की चर्चा किस वेद में मिलती है, यानी कि जो आजकल हम यज्ञ वगैरह करते हैं उसकी विधि विधान चर्चा कौन से वेद में की गई है, तो उसकी चर्चा की गई है यजुर्वेद के अंदर। किस वेद में, यजुर्वेद के अंदर। फिर आता है कि किस वेद को भारतीय संगीत का स्रोत माना जाता है। ये संगीत या चित्रकला में इंपॉर्टेंट माना गया है क्वेश्चन कि किस वेद को भारतीय संगीत का स्रोत माना जाता है, तो माना जाता है सामवेद को। कौन से वेद को, सामवेद को संगीत का स्रोत माना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिर आता है कि ऋग्वेद के पुरोहित को क्या कहते हैं, तो ऋग्वेद के पुरोहित, इनकी ऋग्वेद के जो पुरोहित होते हैं उनको कहते हैं होर्तु। क्या कहते हैं, होर्तु या होत्री, होत्री क्या कहते हैं, होत्री, होत्री कहते हैं ऋग्वेद के पुरोहित को। नेक्स्ट आता है कि सामवेद के पुरोहित को क्या कहते हैं, तो सामवेद के पुरोहित को कहते हैं उगदाता। क्या कहते हैं, उगदता या उगदाता, उगदाता, ओ आदा ग दाता, उगदाता। इनके सामवेद के पुरोहित को क्या कहते हैं, उगदाता कहते हैं। फिर 26 नंबर फैक्ट है कि किस वेद में जादू टोनों का वर्णन मिलता है, कौन से वेद के अंदर जादू टोनों का वर्णन किया गया है, तो हमारा है अथर्ववेद। कौन सा वेद, अथर्ववेद में जादू टोनों का संबंध मिलता है। और अभी हमने बात की थी कि किस वेद में यज्ञ की जानकारी मिलती है, यज्ञ के विधि विधान मिलते हैं, तो अभी हमने बात की थी उसके लिए कौन सा वेद था बताओ कमेंट करके वापस। अभी पढ़ा पीछे अभी ने जस्ट, बिल्कुल सभी ने सही कमेंट किया, यजुर्वेद। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि सामवेद के पाठकर्ता को क्या कहते हैं, यानी कि जो सामवेद के पुरोहित होते हैं उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं उदा, उदात्रु, उदात्री, उदात्री, उर्दात्री। क्या कहते हैं, उर्द्रात्री। ठीक है, चलिए अगला फैक्ट है 28 नंबर फैक्ट कि अथर्ववेद की रचना किसने की थी। अथर्ववेद की रचना अथर्वा ऋषि ने की थी। किसने की थी, अथर्वा ऋषि ने की थी, इसीलिए इसका नाम अथर्ववेद या अथर्ववेद पड़ा। फिर आता है कि किस वेद में राजा परीक्षित को कर्मों का राजा कहा गया, कौन से वेद में राजा परीक्षित को कर्मों का राजा कहा गया? वो कहा गया था अथर्ववेद में, अथर्ववेद में। फिर आता है वेदों के अंदर एक शब्द आता है अरण्यक। अरण्यक शब्द का अर्थ क्या है? तो अरण्यक शब्द का अर्थ है जंगल। क्या है? जंगल है। चलिए अगला फैक्ट की बात करते हैं। उपनिषदों की संख्या कितनी है? तो उपनिषदों की संख्या है साथियों वो है 108। फिर आता है उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठकर ज्ञान प्राप्त करना। गुरु के समीप बैठकर ज्ञान प्राप्त करना, ये उपनिषद शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है। फिर आता है उपनिषदों को क्या कहा जाता है? तो उपनिषदों को वेदांत कहा जाता है। उपनिषदों को क्या कहा जाता है? तो उपनिषदों को वेदांत कहा जाता है। इसके बाद चौंतीसवां फैक्ट है कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? ये जो हम कथन कहते हैं सत्यमेव जयते, जो हमारे अपने राष्ट्रीय स्तंभ के अंदर लिखा हुआ है सत्यमेव जयते, ये लिया गया अपने कौन से उपनिषद से? मंडूको उपनिषद से। मंडूको उपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। नेक्स्ट आता है कि वेदांगों की संख्या कितनी है? तो वेदांगों की संख्या है वो छः है। फिर आता है कल्प सूत्र कितने प्रकार के होते हैं? तो कल्प सूत्र चार प्रकार के होते हैं। इसके बाद अगला फैक्ट की बात करते हैं। अगला फैक्ट है कि पुराणों के रचयिता कौन है? तो पुराणों के रचयिता की बात करें तो लोमहर्ष तथा उसके पुत्र उग्र सर्वा थे। पुराणों के रचयिता कौन थे? तो लोमहर्ष तथा उसका पुत्र उग्र सर्वा थे। फिर आता है पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या है अठारह। कितनी है? अठारह। वेद कितने हैं? चार। वेदांग कितने हैं? छः। और पुराण कितने हैं? अठारह। ये विशेष ध्यान रखना है। फिर आता है सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? तो सबसे प्राचीन पुराण की बात करें तो सबसे प्राचीन पुराण है मत्स्य पुराण। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है। एक एक तथ्य को आप विशेष आराम से समझें और इनको एक कॉपी के अंदर लिख लें ताकि आने वाले समय में आपके पास इसी प्रकार के एक एक फैक्ट को लेकर के हम आपके पास में कम से कम तीन से चार हज़ार तथ्य इकट्ठे कर देंगे, ताकि आप कोई भी छोटे मोटे एग्जाम में जब देखेंगे तो India जीके से सामान्य प्रश्न जो होते हैं वो कभी भी गलत आपके नहीं होंगे। फिर आता है कि मत्स्य पुराण में विष्णु के कितने अवतार का वर्णन किया गया है? तो मत्स्य पुराण में विष्णु के दस अवतार बताए गए हैं। कितने अवतार बताए गए हैं? दस अवतार बताए गए हैं। तो साथियों ये थी आज की क्लास। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर आपको क्लास अच्छी लगी है, बढ़िया लगी है, पसंद आई है तो लाइक करें और अपने सभी साथियों तक शेयर करें और हमारे साथ जुड़े रहें। और पहली बार पधारे हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। आई बात साथियों समझ में? और अभी हम आपसे लेते हैं विदा। जय हिंद, जय भारत।